आप सभी को मेरा नमस्कार। इस वीडियो में हम 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में विकलांगता के आंकड़ों के बारे में जानेंगे। आधिकारिक रूप से इस समय 2011 के आंकड़े ही उपलब्ध हैं। भारत सरकार द्वारा अगली जनगणना 2021 में की जाएगी। कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक व शेयर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको विकलांगता मुद्दों से जुड़े हमारे उपयोगी वीडियोस नियमित रूप से मिलते रहें। पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़ एक्ट उन्नीस में केवल सात प्रकार की मेडिकल कंडीशंस को विकलांगता माना गया था। यह कानून 2016 में दिव्यांगजन अधिकार कानून के आने तक लागू रहा। इसलिए 2011 में हुई जनगणना में केवल उन्हीं विकलांगताओं की गणना की गई थी जो पीडब्ल्यूडी एक्ट उन्नीस में सूचीबद्ध थी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कुल दो करोड़ अड़सठ लाख विकलांग व्यक्ति थे। यह उस समय भारत की कुल जनसंख्या का दो दशमलव दो एक प्रतिशत था। WHO ने 2013 की अपनी एक रिपोर्ट में कहा था कि विश्व की 15 प्रतिशत जनसंख्या विकलांगता से प्रभावित है। इससे पता चलता है कि 2011 में भारत में विकलांगता की परिभाषा कितनी संकीर्ण थी। जहां WHO के अनुसार विश्व में 15 प्रतिशत लोग विकलांग हैं, वहीं भारत में मात्र दो दशमलव दो एक प्रतिशत लोग विकलांग माने गए। जनसंख्या के प्रतिशत के हिसाब से सबसे अधिक विकलांग व्यक्ति जम्मू और कश्मीर, महाराष्ट्र, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में रहते हैं। पुरुषों में विकलांगता की दर स्त्रियों के मुकाबले अधिक है। भारत में जहां दो दशमलव शून्य एक प्रतिशत स्त्रियां विकलांग हैं, वहीं पुरुषों में यह दर दो दशमलव चार एक प्रतिशत है। विकलांग व्यक्तियों के प्रति भारतीय समाज के व्यवहार का एक संकेत इस बात से मिलता है कि इकतालीस दशमलव सात प्रतिशत विकलांग व्यक्ति विवाह नहीं कर पाते।
चलने फिरने में विकलांगता या लोकोमोटर डिसेबिलिटी भारत में सबसे अधिक व्याप्त विकलांगता है। करीब चौवन से पचपन लाख लोगों को इस प्रकार की विकलांगता है। इनमें से चौंतीस लाख पुरुष हैं और 21 लाख स्त्रियाँ हैं। इसी तरह आवाज़ न सुन पाने संबंधी विकलांगता के भी आंकड़े हैं। भारत में करीब इक्यावन लाख लोगों को श्रवण संबंधी विकलांगता है। इनमें से 27 लाख पुरुष हैं और 24 लाख स्त्रियाँ हैं। दृष्टिबाधिता की विकलांगता भी अधिक पीछे नहीं है। करीब 50 लाख लोग भारत में नेत्रहीनता व दृष्टिबाधिता से प्रभावित हैं। इनमें से 26 लाख पुरुष हैं और 24 लाख स्त्रियाँ हैं। इसके अलावा 20 लाख लोगों को वाणी संबंधी विकलांगता है। 15 लाख लोग मेंटल रिटार्डेशन से प्रभावित हैं। सात लाख लोग मानसिक रूप से बीमार हैं। 21 लाख लोगों को एक से अधिक विकलांगताएँ यानी मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ हैं और उनचास लाख लोगों को अन्य प्रकार की विकलांगताएँ हैं। 2011 की जनगणना में पाया गया कि चलने फिरने संबंधी विकलांगता और एक से अधिक विकलांगता देश के ग्रामीण इलाकों में अपेक्षाकृत अधिक पाई जाती है। शहरी इलाकों में सुनने व बोलने से संबंधित विकलांगता ग्रामीण इलाकों के मुकाबले अधिक पाई जाती है। केवल छत्तीस Dashamlav तीन प्रतिशत विकलांगजनों को ही भारत में रोज़गार प्राप्त है। इसका अर्थ यह है कि कुल दो करोड़ अड़सठ लाख विकलांग व्यक्तियों में से केवल अट्ठानवे लाख के पास रोज़गार है। इनमें से करीब इकहत्तर लाख पुरुष हैं और 27 लाख स्त्रियाँ हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार पूरे भारत में जहाँ पैंसठ प्रतिशत महिलाएँ साक्षर हैं, वहीं विकलांग महिलाओं में साक्षरता की दर केवल 45 प्रतिशत है। इसी संदर्भ में यह जानना भी महत्वपूर्ण है कि विकलांग पुरुषों में साक्षरता की दर विकलांग महिलाओं से कहीं अधिक बासठ प्रतिशत है।
अगर बौद्धिक विकलांगता की बात करें तो स्थिति और भी चिंताजनक है। भारत में सामान्य लोगों के बीच बेरोजगारी दर 44 प्रतिशत है, लेकिन बौद्धिक रूप से विकलांग बहत्तर प्रतिशत व्यक्तियों को कोई काम नहीं मिला है, यानी वे बेरोजगार हैं। जहां सामान्य जनता के बीच निरक्षरता दर 27 प्रतिशत है, वहीं सत्तावन प्रतिशत बौद्धिक रूप से विकलांग व्यक्ति निरक्षर हैं। शिक्षा के क्षेत्र में देखें तो कुल दो करोड़ अड़सठ लाख विकलांग व्यक्तियों में से केवल आठ Dashamlav पाँच प्रतिशत व्यक्ति ही स्नातक डिग्री प्राप्त कर पाते हैं। ऐसा अनुमान लगाया गया है कि यदि विकलांग व्यक्तियों में कौशल विकास नहीं किया गया तो 2022 तक बेरोजगार विकलांगजनों की संख्या एक करोड़ के पार पहुंच सकती है। विकलांग व्यक्तियों के लिए शिक्षा व रोजगार सुनिश्चित करना बहुत आवश्यक है। एक अनुमान के अनुसार यदि विकलांग व्यक्तियों को अर्थव्यवस्था से बाहर रखा जाएगा तो भारत को इससे पाँच से सात प्रतिशत जीडीपी का नुकसान हो सकता है। आशा है इस वीडियो से आपको भारत में विकलांगता संबंधी महत्वपूर्ण आंकड़े प्राप्त हुए होंगे। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।